हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए एक न्यू टॉपिक लेके आया हूँ। O H T overhead tank हमारा 800 के एल का ये एच टी ओवरहेड टैंक है। इसमें हम आज मैं पूरा वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ कि हम कौन कोनिकल जो वाल होता है, हम इसका स्टील बाइंडिंग वर्क कैसे करते हैं, हमारा बाइंडर्स कितने का दिया हुआ है ड्राइंग में, हमारा मेन बार कितने का दिया हुआ है, स्पेसिंग क्या है, कैसे हम कंटेनर वाल के लिए जब हम स्टील बाइंडिंग करते हैं तो कैसे हम यहाँ पे उसका मेज़रमेंट करते हैं। सबसे पहले हमको कोन वाल बाइंडिंग करने के लिए मार्किंग कैसे करना होता है, इस वीडियो में पूरा मैं एक एक स्टेप बाय स्टेप पूरा डिटेल से बताऊंगा। तो आप वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखिए, एक स्टेप भी मिस मत कीजिए, तभी आपको क्लियर हो पाएगा। सबसे पहले मैं आपको कुछ ड्राइंग की बातें मैं समझा देता हूँ, ड्राइंग दिखा देता हूँ आप लोगों को। उसके बाद मैं पूरा अंदर चल के मैं कैसे कैसे हमने मेज़रमेंट लिया हुआ है, मार्किंग किया हुआ है, मैं पूरा डिटेल से बताऊंगा। सबसे पहले मैं ड्राइंग के समझा देता हूं मैं आपको। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप ध्यान से देख सकते हैं, ये हमारा टॉप में जो बाइंडर गया हुआ चार, ये हमारा यहाँ पे बॉटम में पाँच, ऊपर में, ठीक है, दिख रहा है ना यहाँ पे पाँच नंबर और छः नंबर, ठीक है, और तीन और चार हमारा मेन बार है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका पूरा सेक्शन एक काटा हुआ है, यहाँ पे ध्यान से देखिए आप, ठीक है। तीन नंबर बार और चार नंबर बार हमारा बाइंडर है कि सर दो सौ इकतालीस पीस दिया हुआ है, यहाँ भी दो सौ इकतालीस नंबर दिया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं पाँच और छः नंबर जो हमारा इसका बाइंडर आएगा, ठीक है। बारह एम एम डाया का एक सौ तीस का स्पेसिंग दिया हुआ है, यहाँ पे दो सौ चालीस नंबर बार दिया है, तो हम स्पेसिंग निकाल लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम बॉटम डोम का तो हम ऑलरेडी वीडियो एक अपने चैनल पर अपलोड कर चुके हैं। तो मैं आज आपको मेन हमारा टॉपिक जो रहेगा वो हम बताने वाले हैं कोन वाल का मेजरमेंट कैसे करेंगे, कंटेनर वाल के ही करेंगे, और बीम का भी मैं आपको पूरा डिटेल से बताऊंगा कि बीम का मेजरमेंट कैसे लेना है, ठीक। जैसे कि फ्रेंड्स देख पा रहे होंगे, ये हमारा ये बॉटम डोम है, ठीक है। ये बॉटम डोम हमारा हो चुका है, बीम भी हो चुका है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमारा यहाँ से बीम से बीम के अंदर हमारा स्टील गया हुआ दस नंबर जो बार था, और यहाँ से सीधा ये ऊपर तक जा रहा है। ये हमारा कंटेनर वाल है, ठीक है। कंटेनर जो वाल है हमारा बीम से यहाँ पूरा खड़ा हुआ है, यहाँ पे पूरा स्ट्रेट वर्टिकल बार जो है वो लगाया हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं आपको दिखाता हूँ ड्राइंग में जैसे दिख रहा था, ये हमारा यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये हमारा दस नंबर जो बार है, ठीक है, हमारा टॉप बार है और बॉटम बार, दो डबल जाल दिया हुआ है, टॉप में भी सेम टू सेम और बॉटम में भी सेम टू सेम दिया हुआ है, ठीक है। दो सौ इकतालीस नंबर पीस दिया हुआ था, तो टोटल में हमारा दो सौ इकतालीस नंबर, टोटल में ही हमारा दो सौ इकतालीस नंबर पीस ये लगना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे ये हमारा बॉटम, ये टॉप, ठीक है। तो ड्राइंग में दिखा रहा है ये जो स्टील गया है सीधा, ये हमारा बीम है, बीम के आउटर फेस से पचास एम एम कवर छोड़ के आपको वहाँ से टेप से मेजरमेंटिंग करना है, ठीक है। और आपको लेके जाना है ये जो बीम आपको वहाँ पर दिख रहा है ना, बीम के सेक्शन में आप देखिएगा वहाँ से स्टील निकला हुआ है हमारा एक फुट तक, हमारा तीन सौ एम तक हमारा वाकवे जो बन बनेगा, वाकवे वाकवे में ये स्टील जो मेन बार जा रहा है उसके अंदर तक जाना है, ठीक। तो सबसे पहले आपको एक काम करना होगा, ये जो हमारा बीम दिख रहा है जो कंटेनर वाल वाला है, आप इसका जो डाया दिया हुआ है हमारा अंदर तो अंदर जो कंटेनर वाल का पंद्रह मीटर, ठीक है फ्रेंड्स, जो पंद्रह मीटर डाया दिया हुआ है, तो आप सबसे पहले क्या करें कि इसका जो सेटरिंग का पूरा काम कंप्लीट हो जाए ना, तो उसके बाद इसका आप डाया का मेजरमेंट के सेंटर ले ले। यहाँ पे बीच में जो है ये डोम दिया हुआ है, डोम का सेंटर से एक टेप पकड़ के रेडियस लेके आपको बीम का पूरा ये पेंट से आप मार्किंग कर ले। जी हमारा बीम, हमारा कंटेनर वाल जो आ रहा है वो पूरे में आपको मार्किंग कर लेना है कि हमारा कंटेनर वाल कहाँ से ऊपर जा रहा है, उसी के हिसाब से हम इनर फेस मापी कर लेंगे और आउटर भी मेजरमेंट आपको कर लेना है, ठीक है। और हम जब वो मेजरमेंट हो जाएगा तो उसी के सर्कुलर में आपको पूरा गोलाई में आपको बीम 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 बाइंडिंग कर देना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे वो आपको सबसे पहले कर लेना होगा। सबसे पहले आपको बीम ही बांधना है, उसके बाद ही कोन वाल का सरिया बांधना स्टार्ट कीजिएगा, आपको बिल्कुल इजी होगा और बहुत जल्दी होगा, ठीक है। इसका कटिंग लेंथ हम करेंगे, कटिंग लेंथ करके हमारा बीम से जो जहाँ से हमारा बीम में टॉप से दिया है ड्राइंग में टॉप से डाल लेंगे, अगर बॉटम से दिया है तो बॉटम में डाल लेंगे और ड्राइंग सेक्शन आप ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। यही हमारा मेन है। और ये जो हमारा आपको दिख पा रहा होगा, ये हमारा बाइंडर्स जो दिया है बारह एम एम का दिया हुआ है, ठीक है। ये बारह एम एम का दो सौ का स्पेसिंग पे दिया हुआ है। तो आपको सबसे पहले यह करना कि हमारा बॉटम बॉटम बार ये बांधना है, ठीक। सबसे पहले आप मेन बार बॉटम का दस एम एम का दिया है, इसको बाइंडिंग कर ले। उसके बाद बाइंडर इसी के ऊपर ये वाला आपको पूरे में घुमा देना है। तो उसके बाद अगर फिर टॉप वाला जो बाइंडर है वो फिर बांधी, इसको बाइंडिंग करना है, क्योंकि अगर आप सबसे पहले नहीं करेंगे तो ये भी मेन बार के नीचे ही ड्राइंग में दिया हुआ है, इसीलिए हमको भी यहाँ पे बाइंडिंग बॉटम में ही करना है। और यहाँ पर चेयर लगा ले, जो हमारा बॉटम जाल बन जाए उसके बाद चेयर लगा लेना है। चेयर लगाने के बाद आपको चेयर के ऊपर ही ये हमारा अल्टरनेट करके चेयर लगाना है, जो कि इसी के ऊपर हमारा ये टॉप जाल का भी बाइंडर बाइंडिंग हो जाएगा। उसके बाद मेन हमारा ये दस नंबर जो बार है, इसके ऊपर जो बाइंडिंग हुआ रहेगा हमारा बाइंडर्स, इसी के ऊपर मेन बार दस एम एम का आपको लग जाएगा। तो आप मेरे बातों को पूरा ध्यान से सुनिएगा, तभी आपको एक एक स्टेप भी मिस मत कीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे आप लोग ध्यान से देख पा रहे होंगे, ये हमारा एक्स्ट्रा बार भी दिया हुआ है जो हमारा बीम के ऊपर होता है, ये आठ एम एम ही स्टील दिया हुआ है। यहाँ पे ये जो दिख रहा है आठ एम एम का, जो हमारा ये पूरी इस साइड का भी हमारा डोम का भी पकड़ करेगा और हमारा कोन वाल के लिए दोनों साइड से हमारा एक एक्स्ट्रा जो बार होता है, ठीक है, वो दिया हुआ है, जो कि हमारा मजबूती होगा, इस साइड भी पकड़ बनेगा और इस साइड भी दोनों का हमारा बाउंडिंग अच्छे से हो पाएगा।
आशा करता हूँ फ्रेंड्स आप लोग ज़रूर इस वीडियो में कुछ ना कुछ आप लोगों ने सीखा होगा। अगर आप लोग मेरे चैनल को अगर अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जैसे फ्रेंड्स देख पा रहे होंगे ये हमारा कंटेनर वाल है, ये भी हमने पूरा आपको अंदर में पूरा दिखा दिया। मैं आपको ऊपर में भी दिखा देता हूँ कि हमारा कंटेनर वाल के साथ में जो हमारा बालकनी आना, आने वाला है उसका steel binding work भी हमारा चालू हो गया है, ठीक है। वो मैं आपको यहाँ पर दिखा सकता हूँ, आठ एम एम का स्टील बाइंडिंग दिया हुआ। तो मैं आपको यहाँ पर क्लियर से मैं आपको समझाता हूँ। ये हमारा, ठीक है, आठ एम एम का स्टील दिया हुआ है, ठीक है। ये हमारा वाकवे में, ठीक, तो वाकवे का स्टील भी लग रहा है यहाँ पे। ये हमारा बीम सोलह के टॉप में दिया था और बॉटम में साइड साइड में बारह एम एम का स्टील दिया हुआ है। इसी से हमारा ये कंटेनर वाल का स्टील लग रहा है, ठीक है। जो हमारा वर्टिकल आरसीसी जो वाल आना है यहाँ पूरा इसमें, ये अपना इसमें बाइंडर जो आएगा वो हमारा यहाँ एक मीटर तक हमारा कितने का आएगा, दस एम एम का बाइंडर आएगा डाया का, उसके बाद हमारा आठ एम एम का हो जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा लोड पड़ता है हमारे नीचे में ही इसमें जब वाटर फिलिंग होगा तो इसीलिए हमें यहाँ पे बाइंडर जो दस का दिया हुआ है, ठीक। उसके बाद आपको पूरा आठ एम एम का मिलेगा। कंटेनर वाल आप लोग तो समझ गए होंगे कि ये आरसीसी जो वर्टिकल वाल है इसके साथ में ये हमारा बाइंड इस वाकवे का भी इसमें बाइंडर भी आएगा। उसके बाद मैं आपको कैंटिलीवर बीम दिखा देता हूँ, जहाँ से हमारा सीढ़ी जो बन के आएगा, स्टेयर केस जो हम ऊपर चढ़ेंगे उसका भी काम यहाँ पे चल रहा है। जैसे कि देख पा रहे होंगे ये हमारा कैंटिलीवर बीम जो यहाँ से पूरा जो मेन होल जो हमारा 800 बाई ये जो दिख रहा है ना मेन यहाँ पे, ये 800 बाई 850 का हमारा मेन होल है, जो इसी के अंदर से आदमी ऊपर आएगा। फिर ये बालकनी के ऊपर ऐसे चलने के लिए पूरा वाकवे बना हुआ है, इसके ऊपर आदमी चल सकता है। तो ये बीम है, बीम से अपना स्लेब आएगा, फिर उसको नीचे से अपना सीढ़ी आएगा जो कॉलम से छूटा हुआ है, फिर इसके ऊपर आपको वाकवे से चारों तरफ आप चल सकते हैं ईजीली, ठीक है फ्रेंड्स। तो आशा करता हूँ आप लोग ज़रूर पूरा 800 KL का steel binding work आप लोग समझ गए होंगे। बॉटम डोम का हम ऑलरेडी वीडियो पहले अपलोड कर ही चुके थे, तो आज मैं पूरा आपको कोन वाल, कंटेनर वाल के बारे में मैं इस वीडियो में पूरा डिस्कस कर चुका हूँ। तो अगर आप लोग मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मैं ऐसे ही सिविल से रिलेटेड, OHT overhead tank से रिलेटेड मैं वीडियो लेके आते रहता हूं। अगर आप लोग मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you watching my video.